सत श्री अकाल दोस्तों, मैं हूं दविंदर सिंह और आपका स्वागत करता हूं अपने YouTube channel techie Davinder में। तो आज की इस वीडियो में हम देखेंगे कि अगर हमारे पास एक फुल एच डी डिस्प्ले है, मीन्स एक full H D L E D है या एल सी डी है, तो साथ में हमारे पास जो ग्राफिक्स के ड्राइवर है या हमारे पास जो ग्राफिक्स कार्ड है वो amd का है, काफ़ी पुराना है। जैसे मेरे पास जो ग्राफिक्स है वो है A M D three thousand, means जो लगभग आज से दस साल पुराना होगा। तो यहाँ पे मैं देखता हूँ डिस्प्ले में जाके, यहाँ पे डबल क्लिक किया तो ati के रेडॉन थ्री थाउजेंड ग्राफिक्स हैं और जो ड्राइवर की डिटेल है उसमें आ रहा है टू थाउजेंड फिफ्टीन, मीन्स जो इसके लास्ट ड्राइवर अपडेटेड है वो टू थाउजेंड फिफ्टीन के हैं। तो हमारे पास एक प्रॉब्लम आती है इसमें कि हमारी जो स्क्रीन है वो स्केल नहीं होती, मीन्स जो विंडो एरिया है वो छोटा ही आता है, मीन्स जो फुल स्क्रीन पे ये displayscaling नहीं हो पाती। तो अगर हम जो विंडो में सेटिंग है डिस्प्ले की, मीन्स मैंने विंडो की डिस्प्ले सेटिंग पे क्लिक किया, यहाँ पे आप देखेंगे हंड्रेड परसेंट आ रहा है स्केल में और यहाँ पे भी फुल एच डी आ रहा है, बट फिर भी हमारी जो डिस्प्ले है वो पूरी तरह से स्क्रीन का एरिया जो है उसे फिल नहीं कर पा रही है। तो अगर मैं यहाँ पे स्केलिंग करने की कोशिश करता भी हूँ तो भी क्या होगा, स्केलिंग जो है उसी एरिया में होगी जितना पहले था, मीन्स स्क्रीन अभी भी फुल नहीं होगी। तो इसको अगर मैं ठीक करना चाहता हूँ तो उसके लिए मुझे अभी क्या करना होगा, चलिए आगे हम पीसी पे देखते हैं सब। तो बेसिक प्रॉब्लम जो है हमारे पास वो है ड्राइवर्स की। जो नए ड्राइवर्स हैं जो वो जो A M D catalyst centre होता है उसके साथ वो कंपेटेबल नहीं है। इसलिए सबसे पहले तो मुझे क्या करना होगा, amd की साइट पे जाना पड़ेगा और वहाँ से मैं A M D catalyst जो होता है वो डाउनलोड करूँगा, साथ में उसके जो ड्राइवर होते हैं, मीन्स इकट्ठा एक सेट होता है। यहाँ पे मैं लूँगा A M D three thousand और मुझे कौन से ड्राइवर इंस्टॉल करने पड़ेंगे, विंडोज़ एट के। सो, यहाँ से मैंने चूज़ किया A M D A T I और यहाँ से मैं चूज़ करूँगा हमारे ड्राइवर्स जो मैं चलाना चाहता हूँ। सो, यहाँ पे ये वाला भी आ गया है A M D Radeon driver. अगर ये ओपन करना चाहते हो ये भी ओपन कर सकते हैं। अगर आप amd की ही साइट खोलना चाहते हैं तो आप वो भी खोल सकते हैं। यहाँ पे जैसे आ गया A M D dot com अभी, तो आप इस पे जाएंगे तो इस पे भी वही ड्राइवर डाउनलोड होंगे। यहाँ पे हम सपोर्ट पे क्लिक करेंगे, जो पुराने ड्राइवर हैं यहाँ पे ही आते हैं।
और यहाँ पे अभी आ गया ये वाली विंडो। यहाँ पे हम सिलेक्ट करेंगे ग्राफिक्स, और प्रॉब्लम जिस भी ग्राफिक्स में हो आप यहाँ से उसे रिजॉल्व कर सकते हैं। क्योंकि जो हमारा ग्राफिक्स कार्ड है वो इंटीग्रेटेड है मदरबोर्ड पे, तो हमें क्या चूज़ करना होगा यहाँ से इंटीग्रेटेड, और यहाँ से हमें चूज़ करना होगा A M D three thousand series इस थ्री एक्स एक्स एक्स, और यहाँ से हमें यूज़ करेंगे ये वाला A T I three thousand, और यहाँ पे सबमिट कर देंगे। तो जैसे ही सबमिट करेंगे वो हमारे से पूछ रहा है कि कौन से एडिशन के ड्राइवर चाहिए। तो हम लास्ट जो हमारे पास होगा विंडोज सिक्सटी फोर बिट है तो सिक्सटी फोर बिट, अगर आपके पास windows ten है तो थर्टी टू बिट है windows ten तो थर्टी टू बिट ही आप चूज़ करेंगे। यहाँ से मैं डाउनलोड पे क्लिक करूँगा तो ड्राइवर डाउनलोड होने शुरू हो गए हैं। यहाँ पे वन लिखा आ रहा है, इसका मतलब मेरे पास पहले से ही है ये वाले ड्राइवर। सो इसे मैं पॉज करूँगा ताकि थोड़ा टाइम बचे हमारा। अगला जो काम है हमारा वो है इसे इंस्टॉल करना। तो मैं this P C पे जाऊँगा, डाउनलोड्स पे जाऊँगा, यहाँ पे आके इस पर डबल क्लिक करूँगा। तो अभी देख लीजिएगा यहाँ पे कोई भी कैटालिस्ट ड्राइवर नहीं है। तो मैंने डबल क्लिक कर दिखा है। तो अब देखते हैं कि कैसे आगे की प्रोसेस आगे चलेगी। सो यहाँ पे उसने फोल्डर पूछा, यहाँ पे वो एक्सट्रैक्ट करना चाहता है, तो आप देख सकते हैं A M D में सपोर्ट में वो एक्सट्रैक्ट कर रहा है। यहाँ पे मैंने एक्सट्रैक्शन शुरू की। थोड़ी देर बाद कैटालिस्ट की इंस्टॉलेशन जो है वो शुरू हो जाएगी। तो आपके सामने ये स्क्रीन आ गई है। तो यहाँ से मैं नेक्स्ट करूँगा, इंस्टॉल करूँगा। अगर आप कस्टम करना चाहते हैं तो कस्टम भी कर सकते हैं ऐसे, और यस कर दिया है। अभी प्रोग्रेस शुरू हो गई है। उसने सारा जो हार्डवेयर के ड्राइवर्स वगैरह हैं या जो भी उसके साथ रिलेटेड सॉफ्टवेयर्स हैं कैटालिस्ट के साथ वो शुरू कर दिए हैं। तो हमारे पास ये ऑप्शंस आ गई हैं। मैं यहाँ से सिलेक्ट ऑल ऐसे ही रखूँगा और नेक्स्ट कर दूँगा। तो यहाँ से मैंने एक्सेप्ट किया। सो इंस्टॉलेशन जो है हमारी शुरू हो गई है। तो आप देख सकते हैं काफ़ी तेज़ी से इंस्टॉलेशन हो रही है हमारी।
तो थोड़ा तो इंतज़ार हमें करना पड़ेगा। सो इंस्टॉलेशन अभी कंप्लीट हो चुकी है, पर हमारे जो ड्राइवर हैं अभी भी चल नहीं रहे हैं। तो मैं यहाँ पे मैनेज में जाता हूँ फिर से। तो अगर आप देखेंगे यहाँ पे कैटालिस्ट सर्च करेंगे windows ten में, तो कैटालिस्ट इंजन तो चल पड़ा है। सो यहाँ पे देख सकते हैं स्टेटस में जो सिस्टम आइकन की ट्रे है वहाँ पे हमारे पास कैटालिस्ट जो है वो आ रहा है। तो इसका मतलब है कैटालिस्ट तो हमारा इंस्टॉल हो चुका है। अगर हम ड्राइवर चेक करेंगे तो ड्राइवर हमारे अभी भी इंस्टॉल नहीं है। तो ड्राइवर जो थे वो लेटेस्ट थे, मैंने डिलीट करने की कोशिश की थी तो अभी भी वहाँ पे टू थाउजेंड फिफ्टीन ही है। तो अब हमें क्या करना पड़ेगा इसके लिए, तो मुझे जो पुराने ड्राइवर है वो अनइंस्टॉल करने पड़ेंगे। और आप यहाँ पे देख सकते हैं कैटालिस्ट में अभी, सो कैटालिस्ट में कहीं भी हमारे पास ड्राइवर की कोई भी ऑप्शन नहीं आ रही है, डिस्प्ले की कोई भी ऑप्शन नहीं आ रही है। तो इसे मैं क्या करता हूँ, अभी बंद करता हूँ। यहाँ से मैं राइट क्लिक करता हूँ, यहाँ से इसे अनइंस्टॉल करता हूँ। यहाँ से जो पुराने ड्राइवर हैं उनको डिलीट ही कर देंगे हम। पुराने नहीं, एक्चुअली लेटेस्ट ड्राइवर जो है वो डिलीट करने हैं हमने। सो ड्राइवर हमारे जो है डिलीट हो चुके हैं। तो यहाँ से मैं फिर से सर्च करूँगा तो अगर आप देखेंगे डिस्प्ले में बेसिक ड्राइवर आ गए हैं अभी। तो बेसिक ड्राइवर पे मैं राइट क्लिक करूँगा, यहाँ पे अपडेट ड्राइवर करूँगा और यहाँ पे मुझे अभी सर्च ऑटोमेटिक नहीं करना है, मुझे करना है ब्राउज। सो ब्राउज में मुझे कहाँ पे जाना है, यहाँ पे मेरे ड्राइवर इंस्टॉल हुए थे, मीन्स amd. यहाँ पे अगर आप चूज़ करना चाहें तो भी चूज़ कर सकते हैं, let me pick से हम चूज़ करते हैं। यहाँ पे करेंगे have disk browse, तो आपको वही पाथ देना है सी ड्राइव में amd वाला, amd में सपोर्ट, सपोर्ट में हमारा वही जो कैटालिस्ट वाला फोल्डर था, इसमें पैकेजेस, पैकेजेस में ड्राइवर्स, ड्राइवर्स में डिस्प्ले, विंडो एट, और यहाँ पे बस ओपन कर देना है। जैसे ही मैं ओपन करूँगा हमारे पास ये वाले दो ड्राइवर्स आ गए हैं। तो यहाँ से मैं नेक्स्ट करूँगा।
सो ड्राइवर हमारे इंस्टॉल हो रहे हैं अभी, थोड़ी ही देर में ड्राइवर जो है इंस्टॉल हो जाएंगे। फिर आप देखना कि यहाँ पे फुल एच डी भी आने लगेगा। सो दो बार ब्लिंक किया और ड्राइवर जो है लगभग वो इंस्टॉल हो चुके हैं। तो हमारे पास जो ड्राइवर है वो अभी इंस्टॉल हो चुके हैं। तो हमारे पास स्टिल वही प्रॉब्लम है अभी भी कि हमारी जो स्क्रीन है वो अभी भी स्केल नहीं हुई है। हम कैटालिस्ट, अगला जो काम है हमारा वो हम कैटालिस्ट को ओपन करेंगे जो amd का है। तो अभी भी यहाँ पे हमारे जो ड्राइवर्स हैं उनकी लिस्ट यहाँ पे नहीं आ रही है। तो मीन्स अभी हमें क्या करना होगा, पीसी को रीस्टार्ट करना होगा। तो चेक कर सकते हैं यहाँ पे एक बार फिर से यहाँ पे मैनेज पे जाके कि हमारे ड्राइवर जो है अभी इंस्टॉल्ड हैं और कौन से इंस्टॉल्ड हैं यहाँ पे हम देख सकते हैं टू थाउजेंड ट्वेल्व वाले। तो अगला काम मेरा क्या है कि मैं इन ड्राइवर्स को इंस्टॉल करने के बाद अपना पीसी रीस्टार्ट करूँगा। तो ड्राइवर तो अब इंस्टॉल हो चुके हैं हमारे जो कार्ड के थे। तो अब बारी है हमारे पास इस स्क्रीन जो है, मीन्स जो हमारा डिस्प्ले है, विंडो एरिया है, उसको फुल स्क्रीन करने की। तो बस उसके लिए मुझे राइट क्लिक करना होगा यहाँ पे और यहाँ पे जाना होगा amd कैटालिस्ट का जो कंट्रोल सेंटर है, means A M D vision engine control center. और इसमें मुझे जाना होगा यहाँ पे अभी यहाँ पे माई डिजिटल फ्लैट पैनल पे, और यहाँ पे जाना होगा स्केलिंग पे। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि स्केलिंग में हमारे पास कौन कौन सी ऑप्शन आ रही है, under scan and over scan. और यहाँ पे एक चेक बॉक्स आ रहा है कि इसे हम स्केल करना चाहते हैं, तो यहाँ पे मैंने ओके कर देना है। और यहाँ से अब देखते हैं कि मैं इस बार को इस ओर ड्रैग करता हूँ तो आप देखेंगे क्लियरली यहाँ पे जो हमारी स्क्रीन है वो अभी फुल हो चुकी है।
तो यहाँ से मैं इसे अप्लाई कर दूंगा एंड यहाँ से अभी क्लोज कर दूंगा। तो इसके बाद चाहे तो आप अपने जो डिस्प्ले ड्राइवर है वो विंडोज़ की साइट से अपडेट भी कर सकते हैं, कोई भी प्रॉब्लम नहीं आएगी, ऐसे ही चलते रहेंगे। तो मैंने ऑलरेडी जो ड्राइवर थे वो भी अपडेट कर लिए हैं। अगर आप चाहें तो देख सकते हैं, यहाँ पे हम मैनेज पे जाएंगे। पहले मैंने दो हज़ार बारह वाले किए थे, तो अब आप चाहे तो डिवाइस मैनेजमेंट में जाके यहाँ पे दोबारा से देखेंगे तो तो यहाँ से टू थाउजेंड फिफ्टीन वाले आ गए हैं। तो मैंने ऑलरेडी अपडेट कर लिए हैं ड्राइवर। तो आप देख सकते हैं फिर भी वो कैटालिस्ट है वो काम कर रहा है। पहले आपको ओल्ड ड्राइवर करने होंगे, फिर बाद में सेटिंग करने के बाद अपडेट, अपडेट के बाद फिर से स्केलिंग करनी पड़ेगी, तभी ये ठीक होंगे। तो उम्मीद करता हूँ आपकी ये प्रॉब्लम इससे सॉल्व हो जाएगी और आप और भी जो amd के कार्ड हैं उनको भी इसी तरह से उनके जो ड्राइवर हैं अगर प्रॉब्लम दे रहे हैं तो ऐसे ही प्रोसेस परफॉर्म करके यही स्टेप्स फॉलो करके उसे ठीक कर सकते हैं। तो आज की इस वीडियो के लिए इतना ही दोस्तों। अगर आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगी हो तो इस वीडियो को लाइक एंड शेयर ज़रूर करना और मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना। धन्यवाद।